क्या हमारे नेता या उनके बेटे रिष्टेदार चोरी करते होंगे खास कर वो नेता जो दिन रात धर्म में डूबे रहते हैं धर्म की बात करते हैं राम राम जबते हैं अगर ऐसे नेता का नाम आए तो क्या आप आश्चर नहीं करेंगे हम बात कर रहे हैं मद्यप्रदेश के एक ऐसे कद्दावर नेता की जिसका MP में जलवा हुआ करता था जलवा चलता था लेकिन ऐसा लग रहा है कि उनके जलवे को हलवा बनाने की तैयारी कर दी गई है नमस्कार मैं हूँ गिर्राश शर्मा और आप देख रहे हैं सरल्टॉप बात कर रहे हैं मद्यप्रदेश के पूर्व ग्रहमंत्री नरोत्तम मिश्रा की नरोत्तम मिश्रा की गिनती उन नेताओं में होती है जिनके बयान वाइरल होते थे जो अपने मुख से अगर कुछ कह दें तो दिन रात उस पर चर्चा होती थी वो नाम है नरोत्तम मिश्रा दतिया से विधान सवा में चुनाव हार गए, उसके बाद ऐसा लग रहा है कि नरोत्तम मिश्रा की राजनीटी को शायद नजर लग गई है, ना जादा कहीं लाइम लाइट में दिखाई देते हैं और ना ही जादा अब उनके बयान सामने आते हैं, लेकिन आज एक खबर उनस असी बाइपास पर इस्तित है, इसमें एक पार्टनर भी है, विल्डर रोहित वादवा, अब आप यहां पर देखिए कि इस रिसोट पर छापा पड़ता है, छापा जी एस्टी का, भोपाल से टीम आती है, आश्चर की बाद देखिए, इतना बड़ा नाम नरोत्तम मिश् से, और जब टीम आती है ग्वालियर भी, तो ग्वालियर का जो जी एस्टी डिपार्टमेंट के जो करमचारी है, उनको भी सिर्फ साथ में ले जाया जाता है, बताया नहीं जाता कि कहां जा रहे हैं, यह छापा 11 मार्च को पड़ा है, यानि कि चल रहा है, अभी भी एक ट स्पोर्ट्स के मताबिक जो आ रही है, वो आ रही है कि डेड़ से दो करोड की टैक्स चोरी इसमें सामने आई है, आप सोचिए इतना बड़ा नाम, नरोतम, मिस्रा, उनके बेटे, अन्शुमन, मिस्रा, और टैक्स चोरी के मामले में खबर आए, तो कैसा लगेगा, के मन में भाव नहीं आएगा कि हम भी किसी भी परकार की चोरी कर लें, जब हमारे नेता के जो अन्वाई हैं, हमारे नेता के जो सुपुत्र हैं, वो इसमें आ रहे हैं, क्या नहीं आएगा, जो लीडर होते हैं, जो हीरो होते हैं, जिनके फैंस होते हैं, वो नहीं को तो फ नकैल कसी जा रही है जैसे जैसे और समय आएगा क्या नरोत्तम मिस्रा की राजनिती पर नकैल कसने की तैयारी हो रही है या फिर बिवाग अपना काम कर रहा है इसमें किसी भी प्रकार की कोई चीज नहीं है कोई भी व्यक्ति हो बराबर तरीके से काम होता है उसमें किसी भी भेदवाव नहीं होता, ये बाजपा पार्टी की तरफ से मैसिज दिया गया है, आप इसे किस तरह से देखते हैं, जिस तरह से भी देखते हों, कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा, इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजेगा, चैनल को सबस्क्राइब कीजेगा, साती सा सर को जोइन वे थैंक्स बटन के दार, जरूर सपोर्ट कीजेए, जिससे हम और बहतर कारे कर सकें, नमस्कार.